Hello friends, आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत श्वागत है। अज मैंने बनाया है यह जोर में। यह मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाया है। इस िसे बनाना बहुत ही आसान है। यह श्रिफ मैंने सेप सेबस आप से आफ है और लेगी पजामी हो या ठीस्रट हो या मैक्सी हो लोवर हो या पिलाज हो उश्वी कपड़ा हो आपके पास जो भी आपके पास कपड़ा होगा उससे ये डोर मैट बनके तयार हो जाएगा तो चलिए मैं भी आपको बना कर दिखाती हूँ उसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले देखिए मैं आपको पजामी मैंसे करके बता आप दो इंची की या ढाई इंची की ही पट्टिया कट करें उससे ज़्यादा बड़ी पट्टि नहीं कट करेंगे देखो मैं दो इंची इंची पट्टियां का ली है यह मैं डो इंची की पट्टियां कर ली है किया करेंगे मैं एक इस्तवाल करेंगे इस तरीके तसे देखो और दूसरे छोर में इसके में हल्की सी नौट लगाएंगे इस तरीके से उंगली डाल के नौट लगाएंगे इसमें अब क्या करना है जो हमने सेप्टि पिल लगाई है उसे हम इस तरीके से निकाल लेंगे देखिए यह हमने एक नौट लगा दी है देखो ऐसे हमें टैन नौट लगानी है इस तरीके से देखो देखो यह दूसरी नौट लगा दी मैंने ऐसे हमें दस नौट लगानी है देखो तो देखिए इसी तरीके से हमें दस नौट लगानी है इसमें देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौट लगाई है और यह हमारी दोर्मेट की शुरूबा हो गई है देखो अब क्या करेंगे जैसे हमने यह साट छोड़ी है यह वाली अब इसमें से निकाल लेंगे सभी मैंसे तो अब हम दो दो बार निकाल लेंगे तो देख अब इसमें से अम डवल नोट लगाएंगे जैसे हमने यह सिंगल लगाई है वैसे ही डवल लगाएंगे अब इसमें से इस तरीके से एक फिर उसमें से निकालेंगे एक दो यह मैंने देखो डवल वाइप नोट लगाई है अब यहां पर जो हमने दूसरी पिली थी उसे लगा देंगे ताक कि हमें मालम पढ़ सके कि यहां से यहां तक हमारी दूसरी लाइम हो गई है तो ऐसे ही फिर अब इसमें से निकालेंगे इसमें से एक बार में आपको और बता देती हूं पहले मैंने टोटल इसमें 10 नोट लगाई थी अब यहां से इस साल में से अब हम दो बार नोट लगाएंगे देखो इस तरीके से एक उसी में से फिर द्वारा से निकालेंगे यह दो यह डवल नोट हो गई है देखो सभी में आपको दिख रही होगी कितनी सुन्दर सी प्यारी से दिजान बनके तैयार हो रही है तो देखिए मैंने दूदो करके यह नोट लगा ली है यानि एक नोट में मैंने डवल वार यह अपने यो पट्टी चल रही है वह डाली थी अब इस तरीके से बनके तैयार है देखो कितना प्यारा सा आप क्या करेंगे आप इसे पिन को निकाल देंगे यहां से अगर आप यहां से दूसरा कलर लगाना चाहती है तो भी लगा सकती है मगर मैं दो बार और ऐसे ही बनाऊंगी इसी कलर से यानि देखो इस तरीके से हमने यह अपनी सेप्टी पिन डाली इसके उपर से धागा निकाला यानि जो कपड़ा चल रहा ह है वह वाला अब इस दूसरी वाली में से डालेंगे फिर दागे को इस तरीके से कर देंगे इस कपड़े की चीर को कर देंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो एक वार में आपको पताती हुँ देखो अब यहां से मैं अपना कपड़ा दूसरा लगा रहे हो लैगी का को से इस तरीके से लगाऊंगे इस तरीके से लगाना बीच मेंसे थोड़ा सा कपड़ा कटिया देखो यह मैंने कर लिया को निकाल देना इसे भी हम थोड़ा सा बीच में से कद करेंगे इस में से हम इसवारी पत्टी को निकाल लेंगे और फिर पूरी पत्टी को हम इसमें से निकाल देंगे इस तरीके से हैं एसे भी बहुत अच्छी तरह से पत्टी जोन्ट वो जाती dentro बसमें देखो तो इसी तरीके से हम अपनी इस जिजान को बनाते जाएंगे तो देखिए इसी तरीके से हम यह जिजान बनानी है इस तरीके से ऐसे ही नौट लगाते जाएंगे तो ऐसे ही अपने जिजान पूरे डूर मैटकी हम बना लीते हैं तो देखिए मैंने ये तीन नायने कारे कलर की कर ली है यानि लेगी पजामी की अम ये पलाजो पजामी लगा रहcej है हूँ ये पलाजो है मेरी अम मैं इसे इस्तिमाल करूंगी इस में को अब यहां से मैं इस द्रभी को, यानि कपड़े को कट करजूऊंगी बिनको मैं निकाड लोगी इसमें से, और इसे खोल कर, इसके बीच में थोड़ा सा कट करेंगे इस तरीके से छोटा सा जूल करेंगे, फिर प्लाजों में करेंगे थोड़ा सा इसे इसके अंदर डालेंगे इस मैंसे इसे निकाल लेंगे सबी को इस तरीके से हमें पठियां जूंट करनी है देखो कितनी आसानी से जूंट हो जाता है और पता भी नहीं चलता देखो ऐसे ही अपनी सारी पटियां जूंट करनी है फिर यहां से हम इसमें पिन को लगाएंगे इस तरीके से और जैसे हम बना रहे थे वैसे ही अपनी गियान बनाते जाएगे देखो डवल डवल निकारेंगे ताकि हमारे स्टोर मेट में जूल नहीं आएगी अगर आप सिंगल निकालते जाएंगी सभी में तो जूल आ जाएगी देखो पहले मैंने यह नौट लगाएं थी फिर इसमें डवल निकारा था यानि जवल-जवल नट लगाएं थी फिर सिंगल फिर जबल अब मैं जबल जबल की लगा होगी तूँकि अब बड़ा हो गया ना इसलिए तो देखिये मैंने ये भी इस तरीके से बनाया है एक बार में आपको और बताती हूं कि किस तरीके से मैंने बनाया है इस तरीके से देखो इस नोट में हम जो सेप्टी पे नहाँ है उसे मैंने डाला है देखो फिर इस दाग जो पट्टी मेरी चल रही है कपड़े वाली उसे हम इस तरीके से निकालेंगे लाजो की यह पट्टी है और खीच देंगे फिर दूसरी में डालेंगे इसे फिर ऐसे उपर से निकालेंगे लाजो की पट्टी को ऐसे खीच देंगे ऐसे ही हम नोट लगाते जाएंगे और इसे बनाते जाएंगे देखो अब मेरी तीन लाइने पूरी हो गई है एक लाइन मेरी यहां से शुरू हो रही है इसे बनाना बहुत ही आशान है यह सिर्फ सेप के पिंसे बनके तयार होगा बहुत ही सुंदर सा प्यारा सा यह जोर मेट और यह सॉप्ट भी है देखो और यह दोनों तरब से एक जैसा है आप किदर की साइट भी इसे इस्तमाल कर सकते हैं चाहे तो इधर की साइट और चाहे इधर की साइट इसमें देखो इतना प्यारा सा यह लग रहा है कि जैसे के कुरसिया से बनाया है इसकी डिजैनी भी बहुत सुन्दर है और इसकी बनाने की बिदी भी बहुत सरल है यानि आशान है एक बार मैं आपको यह पट्टी भी जोंट करके दिखा देती हूँ इस तरीके से देखो इस पट्टी को बीच में से थोड़ा कट करेंगे देखो मैंने ये कट कर लिया है अब कोई भी अपनी पट्टी लेंगे चाहे तो दूसरे कलरकी और चाहे इसी की प्लाजोगी इसे भी हम एक कॉने से कट करेंगे देखऊ इसे इसमें से निकाल देते हैं यह मैंने निकाल दिया है इस इसमें से इस पट्टी को निकालेंगे, देखो, अब इसे खीच देगे थोड़ा सा, यह कितनी आसानी से जून्ट हो जाता है इसमें, अब इस सेप्टी पिन को यहां पे लगाएंगे, और जैसे में बना रही थी, वैसे ही बना लेंगे, देखो, इसी तरीके से, उपर से इस निकालेंगे, आपको पता भी नीच लेगा कि मैंने नोट कहां पर लगाई है, देखो, ना तो पीछे की साइट में पता चल रहा, और ना आंगी की साइट में पता चल रहा, देखो, कितनी प्यारी सी है, सुन्दर सी डिजान बनके तयार है, चाहे तो आप इसे बहुत बना सकती है, और चाहे जितना चुटा बना सकती है, मगर मैं इतना ही बड़ा बना रही हूं, बश इस लाइन को पूरा करूंगी, तो देखिए मैंने ये पूरी लाइन कर ली है, अब क्या करेंगे इसमें, जब मैंने एक एक नोट लगाई थी, तो यहां पर हम डवल ये मैंने कस्के नोट लगा दी है, थोड़े सी अंदर में डालेंगे इसको, देखिए, अब पीछे के धागे में से थोड़ा सा अभी एक और निकालेंगे, कहीं से भी निकाल सकती है यार, इस तरीके से, और इसे हम ऐसे नोट लगाएंगे, देखो, देखो, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि कहां पर ये डोर मेट खतम हुआ है, इसका बनाना और कहां से शुरू किया है, देखो, तो ये मेरा डोर मेट बनके तयार है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्पा प्लें तक तक दिली, बाइ!